बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम friends, how are you all? I hope you will be fine. Friends, आज हम पढ़ रहेंगे ओपन यूनिवर्सिटी का course code छप्पन सोलह, unit number one, stage drama. Drama क्या होता है? ड्रामा से मुराद, ड्रामा जो है वो यूनानी लफ्ज़ ड्रा से निकला है, जिसके मानी है करके दिखाना, यानी ऐसी कहानी जिसमें हरकत व सकनात भी हो और गोयाई का अंसर भी हो। ड्रामा और नावल में डिफरेंस क्या है? ड्रामा और नावल में डिफरेंस यानी फ़र्क यही है कि ड्रामा जो होता है वो उसमें हरकत व सकनात होती हैं। वो दोनों होते तो करीब करीब हैं, कहानी ही होती है दोनों में, प्लाट भी होता है, किरदार भी होता है, मंज़र निगारी भी होती है, सब होता है। लेकिन जो नावल होता है उसमें मंज़र निगारी को तवील अल्फाज की सूरत दी जाती है, जबकि ड्रामे में उसी मंज़र को दिखा के सब कुछ क्लियर कर दिया जाता है। इसी तरह पाकिस्तान में ड्रामा ड्रामे का आगाज़ कैसे हुआ, उससे पहले मैं आपको उर्दू ड्रामा निगारी का ब्रीफ सा बता देती हूँ। वैसे ये बहुत आसान चैप्टर है। उर्दू में ड्रामा निगारी का आगाज़ आपकी बुक में लिखा हुआ है, यहाँ के उर्दू में ड्रामा निगारी का आगाज़ इंदर सभा से होता है, ऐसा नहीं है। उर्दू में बाकायदा तौर पर ड्रामे का आगाज़ राधा कन्या से होता है, जो कि वाजिद अली शाह का ड्रामा है, और इंदर सभा एक मंजूम ड्रामा है। लास्ट टाइम past papers मेरी नज़र से गुजरे थे या शायद इंटरव्यू में ये सवाल आया था कि इंदर सभा का मतलब क्या है। इंदर एक सरदार हुआ करता था उस ज़माने का, और सभा का मतलब है तमाशा या खेल तमाशा वगैरह, ऐसा तमाशा जिसे चंद लोगों के सामने पेश किया जाए या कोई दरबारी महफ़िल वगैरह। तो इंदर के दरबार पे जो महफ़िलें होती थी, जो खेल तमाशे होते थे, उसके नाम से उन्होंने लिखा था इंदर सभा ड्रामा। उर्दू में ड्रामे का आगाज़ मगरब मगरबी तहज़ीब से आया है, यूनानियों से उन्होंने ड्रामा लिया था उर्दू वालों ने, और शुरू शुरू में शेक्सपियर और बाकी अंग्रेज़ मुसन्निफ़ीन के ड्रामों को तर्जमा करके स्टेज पे शो किया जाता था, स्टेज पे दिखाया जाता था। पहले पहल तो पुतलियों के खेल तमाशे वगैरह का रिवाज था, और इसी से आहिस्ता आहिस्ता फिर स्ट्रीट स्ट्रीट प्ले का रिवाज हुआ, जिसमें ड्रामा निगारी के लिए बाकायदा स्टेज की ज़रूरत के जो लवाजमात होते हैं उनका ख़र्चा उठाना किसी के बस की बात नहीं थी, तो वो स्ट्रीट में, गलियों में या किसी खुले मैदान में किरदार जमा हो जाते थे और ख़ुद अपना रोल प्ले करके एक ड्रामा मुनक़िद कर लेते थे और थोड़ा बहुत इंजॉय कर लेते थे। उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता सबसे पहले उर्दू ड्रामे के लिए बम्बई में एक थिएटर बनाया गया था। थिएटर कैसा होता होता था? लकड़ी के तख्तों से एक रूम सा बनाया जाता था, थिएटर सा। वहाँ किरदार अपने गर्मी के लिए पंखे खुद लेकर आते थे, पंखे यूज़ करने के लिए, और अपनी छोटी छोटी चीज़ें, अपने ड्रेसेस वगैरह का इंतज़ाम भी खुद करते थे ड्रामे के लिए। बाद में जब अकबर बादशाह था तो उसकी महफ़िल में ईरानी तहज़ीब को ज़्यादातर अपनाया जाता था, ईरानी इस्लामी तहज़ीब को अपनाया जाता था। इसके अलावा उसकी महफ़िल में रक़्स की महफ़िलें होती थीं, जैसे उसके दरबार में कनीज़ाएँ रक़्स करती थीं, तो इन मनाज़िर को देख के अनारकली ड्रामा भी लिखा गया था। जबकि कहा जाता है कि अनारकली ड्रामे में कोई सच्चाई नहीं है, ये एक फ़र्ज़ी कहानी है। और लाहौर में जो अनारकली की दरबार है, वो कोई अनारकली की दरबार नहीं है, बल्कि सलीम की बीवी की मज़ार है। सलीम ने अपनी वाइफ से मोहब्बत के इजहार के लिए वो मज़ार बनाई थी। हिंदुस्तानी ड्रामे की खसूसियात यही हैं कि उनमें मंज़र निगारी होती है, तंज़ मज़ाह होता है कहीं कहीं, ताकि कारी बोर ना हो जाए, और सकाफ़त से रिलेटेड होते हैं ड्रामे, ताकि हमें अपने कल्चर से रिलेटेड और अपने मज़हब से रिलेटेड कहानी में इंटरेस्ट हो। ड्रामा वक्त और हालात के मुताबिक होना चाहिए। पुरानी कहानियाँ आजकल के जदीद दौर के लोग नहीं देखना चाहते, तो ये ड्रामे की खसूसियात में शामिल हैं। इसके अलावा मंज़र निगारी ऐसी हो कि ड्रामा पुरकशिश लगे। तमाम किरदारों के हालात व वाक़यात, उनके बोलने का अंदाज़ ऐसा हो कि ड्रामे को देख के तमाम किरदारों के जज्बात से आगाही हो। हर किरदार अपनी अपनी बोलने के अंदाज़ से, अपने अपने किरदार से, अपने अपने उठने बैठने के अंदाज़ से अपनी नेचर को शो कर रहा हो। ये ड्रामे की खसूसियात होती हैं। ड्रामे में भी प्लाट होता है नावल की तरह, इसमें मंज़र निगारी भी होती है, तंज़ मज़ाह भी होता है और प्लाट में मरकज़ी किरदार भी होते हैं, ज़िमनी किरदार भी होते हैं और कहानी में एक हीरो होता है, एक विलन भी होता है। इसके अलावा ये होना चाहिए कि कहानी में तसादुम हो, टकराव हो, यानी कि कारी में तजस्सुस पैदा हो कि आगे चल के क्या होने वाला है, ताकि वो शौक़ से देखे। ऐसे ड्रामे जिनमें तजस्सुस ही नहीं होता, और तजस्सुस शुरू में होना चाहिए। मिसाल के तौर पे अगर अकसात में है ड्रामा, किस्तों में है, तो पहली किस्त में ही ऐसा तजस्सुस होना चाहिए कि कारी नाज़रीन अगली किस्त को देखने के लिए मजबूर हो जाएँ। ये हैं जी ड्रामे की खसूसियात। वीडियो शॉर्ट करनी है, इसलिए स्टेज पर अदाकारी और बाकी डिटेल्स को दूसरी वीडियो में रिकॉर्ड करके भेजती हूँ। अल्लाह हाफिज़।